कि देव में और महादेव में एक बहुत बढ़ांतर है देव और महादेव में एक सबसे बढ़ांतर यह है कि देव को पुकारने पर देव दर्शन दे देते हैं देव में और महादेव में एक सबसे बढ़ांतर यह है कि देव को अगर पुकारा देवताओं को अगर पुकारा तो वो आपको दर्शन देने आ जाते हैं वो दर्शन देदे के देव और महादेव में सबसे बड़ा अंतर है कि देव और महादेव देवता का काम है अगर कोई ने पुकारा तो वो दर्शन देने के लिए आ जाते हैं वो दर्शन देने के लिए पहुच जाते हैं और महादेव में और देव में एक सबसे बड़ा अंतर ये है कि महादेव दर्शन देने के लिए नहीं आते हैं जिसने उनको पुकारा है उसको दर्शन के लायक बना देते हैं उसको ऐसा बना देते हैं कि लोग उसका दर्शन करत देव और महादेव में एक सबसे बड़ा अंतर है देव का देवता का भजन कर रहे हो तो वो दर्शन देने आएंगे देवता को पुकारोगे तो वो तुमारे पास पहुच जाएंगे देवता को पुकारोगे तो वो भगवान देवता आपको दर्शन देने के लिए पहुच जाएंगे पर देवता और महादेव में अंतर ये है कि महादेव दर्शन देने के लिए नहीं आते पर आपको ऐसा बना देते हैं कि दुनिया के लोग आपका दर्शन करने के लिए आते हैं ऐसा मेरा महादेव आपको बना देता